Hello everyone, welcome to StudyIQ PCS। तो दोस्तों आज सुप्रीम कोर्ट ने एक हिस्टोरिक फैसला सुनाया है on J and K reorganisation act 2019 और article 370 के abrogation पे। दोस्तों आज 4 साल हो गए हैं जे एंड के स्टेट को रीऑर्गेनाइज किए हुए through J and K reorganisation act, और एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन जिसके खिलाफ आज भी लोग लड़ रहे, लड़ रहे हैं, that is what article 370। दोस्तों article 370 ने एक स्पेशल स्टेटस दिया हुआ था आपकी जे एंड के स्टेट को, राइट, जिसमें जे एंड के स्टेट के पास ये पावर्स थी कि वो सेंटर से बना हुआ कोई भी कानून, राइट, सेंटर से बना हुआ कोई भी कानून जे एंड के पे तब तक लागू नहीं होगा जब जे एंड के की लेजिस्लेटिव असेंबली उसको पास नहीं करेगी। इसके अलावा भी 370 आर्टिकल्स में बहुत सारे प्रोविजंस जो हैं जिसमें पावर जो है किसकी तरफ इंक्लाइंड थी, आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली की तरफ इंक्लाइंड थी। और दूसरा आर्टिकल 35 ए। दोस्तों आर्टिकल 35 ए बेसिकली बात करता है परमानेंट रेजिडेंट्स की, जे एंड के की, किसकी, परमानेंट रेजिडेंट्स की। दोस्तों आर्टिकल 35 ए में ये पावर्स दी गई थी जे एंड के की लेजिस्लेटिव असेंबली को कि आप अपने जे एंड के के परमानेंट रेजिडेंट कौन होगा कौन नहीं हो सकता, you have the right to decide by law. तो दोस्तों इसको भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने खत्म किया, article 370 को भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने खत्म किया और एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से आपके जे एंड के अर्स्टवाइल जे एंड के स्टेट को तोड़ के बना दिया यूटी ऑफ जे एंड के और यूटी ऑफ लद्दाख। दोस्तों अब दोस्तों जब ये चीज हुई तो आपको पता है कि भारी मात्रा पे हमें क्या करना पड़ा था, रिजर्व फोर्स को, आर्मी को, बीएसएफ को, एसएसबी को डिप्लॉय करना पड़ा था कहां पे, जे एंड के में, ताकि जे एंड के में कोई भी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की डिसरप्शन ना देखने को मिले, राइट। और इन दौरान आपने ये भी देखा कि लगभग बहुत सारी पिटिशंस जो हैं इस ऑर्डर, इस सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑर्डर के खिलाफ क्या की गई भाई साहब, चैलेंज की गई सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में दोस्तों 23 पिटिशंस फाइल की गई, किसके अगेंस्ट, ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो एक्शन लिया था, राइट। इन्होंने पिटिशनर्स का क्या कहना है, पिटिशनर्स का यह कहना है कि भाई जो आर्टिकल 35 ए है जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा था, वो भैया आर्टिकल 35 ए को तोड़ना बिल्कुल इलीगल है, ये फ्रॉड है, ये इन पिटिशनर्स का कहना है। दूसरी बात, article 370 कहीं भी टेम्परेरी प्रोविजन नहीं था, ये एक परमानेंट प्रोविजन था। ये कौन बोलते हैं, ये आपके बोलते हैं पिटिशनर्स। परमानेंट प्रोविजन कैसे हो गया, क्योंकि अगर आपको पता हो जे एंड के का एक सेपरेट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना था जे एंड के का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए। जे एंड के में क्या बनाया गया था? एक सेपरेट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो जे एंड के के कॉन्स्टिट्यूशन को तैयार किया था। और इसी वजह से आप देखेंगे स्पेशल स्टेटस में जे एंड के का अपना फ्लैग भी था, राइट, अपनी सिटीजनशिप भी थी आप देखेंगे, और अपना कॉन्स्टिट्यूशन भी था। तो जे एंड के ऐसी स्टेट थी इंडिया में जो डुअल सिटीजनशिप क्या करती, एंजॉय करती, अपना सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन, सेपरेट फ्लैग। तो इसी के खिलाफ सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्शन लिया। सेंट्रल गवर्नमेंट का कहना था भाई it is not permanent, it is temporary, क्योंकि जब इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया गया, राइट, उस जब महाराजा, अ, ऑफ जे एंड के हरि सिंह और आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हुआ, तब ही जो सॉवरेनिटी राइट है जे एंड के का वो किसको दे दिया गया था? सेंट्रल गवर्नमेंट को। और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पूरी पावर है कि वो क्या कर पाए, अंडर आर्टिकल 3 स्टेट को क्या कर सकती है, वो रीऑर्गेनाइज कर सकती है। लेकिन पिटिशनर्स का यह कहना है कि हाँ ये टेम्परेरी था, शुरू में जब article 370 को लाया गया ये टेम्परेरी था, लेकिन अब ये टेम्परेरी रहेगा या परमानेंट रहेगा इसको डिसाइड करने वाला कौन है? जे एंड के की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। अब जे एंड के की कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली का जो टेन्योर था वो एक्सपायर होगा 1957 में। जब कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली रही नहीं तो ये ऑटोमेटिकली टेम्परेरी से परमानेंट बन जाता है और कॉन्स्टिट्यूशन प्रोसेस कोई है ही नहीं है, ऐसा कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस नहीं है जो इसको क्या कर पाए भाई साहब, एब्रोगेट कर पाए। ये पिटिशनर्स का कहना है। क्यों? क्योंकि article 370 परमानेंट रहेगा या टेम्परेरी रहेगा वो डिसाइड करना किसके काम था? जे एंड के की कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का। अब अगर ये 1957 में खत्म होगी, there is no right in our constitution, right, और there is no constitutional process जो क्या कर पाएगी, इसको ये घोषित कर पाएगी परमानेंट टेम्परेरी है, hence it is temporary in nature, permanent in nature. उन्होंने क्या बोला, इसीलिए ये इस वजह से क्या बन जाता है, परमानेंट बन जाता है। तो ये 23 पिटिशंस जो फाइल हुई, और इन पिटिशंस का यह भी कहना था कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, एक्सेशन में जो हमने साइन किया था इंडिया के साथ, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ, उसमें हमने कहीं भी अपनी सॉवरेनिटी, अपनी इंडिपेंडेंस को सरेंडर नहीं किया, हमने कहीं भी अपनी सॉवरेनिटी को सरेंडर किया ही नहीं, इसलिए we have full right to decide कि हमारे जे एंड के में किस तरीके के कानून चलेंगे, रीऑर्गेनाइज कैसे होगा वो हम डिसाइड करेंगे। और जो ये प्रेसिडेंशियल ऑर्डर जो 2019 का पास किया गया, it is totally totally unconstitutional. जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर पास किया टोटली अनकॉन्स्टिट्यूशनल। तो दोस्तों 5 सितंबर को 2023 में पांच कॉन्स्टिट्यूशनल, <clears throat> पांच जजों का कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बिठाया गया सुप्रीम कोर्ट में, जिन्होंने इन 23 पिटिशंस को लगातार 16 हियरिंग में सुना, राइट। और 16 हियरिंग के बाद फाइनली 11 दिसंबर यानी कि आज डिसीजन दिया है। और इस डिसीजन में क्या बोला है मेरे दोस्तों? डिसीजन में यह बोला है जो भी प्रेसिडेंशियल ऑर्डर जो लिया गया है 2019 का, it is valid, it is not mala fide, it is totally valid, totally constitutional. और इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करने के बाद जे एंड के के पास कोई भी सॉवरेनिटी राइट नहीं है, वो सॉवरेन नहीं है। Central government and under our constitution central government has full authority to reorganise the J and K state. लेकिन, लेकिन ये जो भी बाइफर्केशन हुई है, सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है ये जो भी बाइफर्केशन हुई है इट इज टेम्परेरी। हम वापस यूटी को क्या बनाएंगे भाई साहब, आपका रिस्टोर करेंगे स्टेटहुड। तो this is very good decision done by Supreme Court of India. Supreme Court of India ने यही बोला कि भाई जो भी प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 2019 आया है it is valid, it is not invalid, it is legal, it is constitutional. और दूसरा उन्होंने क्या बोला दोस्तों कि भाई जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो साइन किया है उसमें सॉवरेनिटी राइट इंडिया के पास है, ना कि जे एंड के के पास। और तीसरा उन्होंने क्या बोला, ये जो बाइफर्केशन हुई है स्टेट की, आर्सवाइल स्टेट की इनटू टू यूनियन टेरिटरीज, उसमें ये वापस रिस्टोर किया जाएगा because it is temporary in nature. Are you getting my point? समझ आ गया दोस्तों। ये पांच जज जो है सुप्रीम कोर्ट के, वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है पांच जजों का, इसको प्रिजाइड कर रहे थे आपके चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उनका नाम है डी वाई चंद्रचूड़। क्या नाम है? डी वाई चंद्रचूड़। ये प्रिजाइड कर रहे थे। And this decision finally taken by the Supreme Court today on 11 December. और ये दोस्तों बहुत ही जबरदस्त बात हुई है क्योंकि अब ये बिल्कुल क्लैरिटी हो चुकी है कि भाई <clears throat> जो डिसीजन लिया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट का, it is not at all unconstitutional. Done दोस्तों। अब देखिए इसके रिलेटेड जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के रिलेटेड बच्चा बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो मैंने ऑलरेडी study iq PCS में आप चेक करोगे, आप अगर जाओगे study iq PCS के प्लेटफॉर्म पे और वहां पे जाके जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट निकालोगे तो आपको दो वीडियोस मिलेंगी दोस्तों इस पे, किस पे प्लेलिस्ट बनी हुई है जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में, तो आप जाके सारे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस इसे पढ़ सकते हो मेरे दोस्तों। और साथ ही साथ मैं आपको एक और बात बताऊं कि ऑलरेडी हमारे study iq के प्लेटफॉर्म पे we have launched all state PCS course, तो आप जाके उनको जरूर उसमें एनरोल हो सकते हैं, राइट। तो आपको सिंपली क्या करना है, study iq डालना है, study iq प्लेटफॉर्म पे जाना है, आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको स्टेट पीसीएस के यहाँ पे एक फोल्डर मिलेगा, उस पर एक्सप्लोर कोर्सेज करेंगे तो you will find out all courses related to what different state PCS. और साथ में दोस्तों एक और जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का CSIR का सेक्शनल ऑफिसर का जो रिसेंट नोटिफिकेशन निकली है, जिसका फॉर्म फिल करने की डेट एट्थ दिसंबर से स्टार्ट हो चुकी है और जनवरी में जो खत्म होगी, उसका भी कोर्स लॉन्च कर चुके हैं। बाय नाउ में जाके आप सिंपली कोड यूज कर सकते हो, मेरा कोड यूज कर सकते हो, आप लिख सकते हो R D S live, right, R D S live, and you will get the benefits on this course. ठीक है दोस्तों, और अभी जो जे एंड के रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट की जो अमेंडमेंट हो रही है वो जब पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी तो उस पर भी मैं एक कंप्लीट वीडियो लेके आऊंगा कि कौन-कौन से प्रोविजंस जो हैं वो इंपॉर्टेंट है समझना। Thank you so much for watching. आप study iq pcs के साथ जुड़े रहिए ताकि आपकी सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन बहुत आसानी से हो पाए। Thank you so much guys.